Hello everyone, welcome to study with us और आज हम 12th class के 1st book का chapter number 2 डिसकस करेंगे जिसका नाम है विश्व जनसंख्या, वितरण, घनत्व और वृद्धी तो इस chapter में जितने भी important points हैं वो सब का सब इस video मैंने डाल रखा है और अगर आपने पहले की video नहीं देखी तो आप जरूर देखें तो इस video में सबसे पहले हमें ये जानना होगा की जनसंख्या वृद्धी क्या है तो जनसंख्या वृद्धी के अगर मैं बात करूँ तो जनसंख्या वृद्धी यहां मैंने definition इसके लिए रखी है किसी छेत्र विसेश में वहां के निवासियों की संख्या में एक निश्चित अवधी में होने वाले परिवर्तन को हम कहते हैं जनसंख्या वृद्धी जैसे कि मान लो ये कोई छेत्र है तो इस छेतर में अगर मैं एक तारिक से तीस तारिक के बीच में जनमे बच्चों की संख्याओं को गिनता हूँ या उनके बारे में जानता हूँ पता करता हूँ तो ये कहलाएगी महा की जनसंख्या विर्धी की किसी निश्चित समय में किसी निश्चित इस्थान पर हुए जनसंख्या संबंदी परिवर्तन को जनसंख्या विर्धि कहते हैं हमारे भारत में क्या है कि परतिक 10 वर्ष के पस्चात जनसंख्या की गड़ना की जाती है और ये निर्धारित किया जाता है कि भारत की जनसंख्या किस तरीके से बढ़ रही है और 10 वर्ष में इसमें कितना आ रहा है तो इसे हम जनसंक्या वृद्धी कहते हैं खेर जनसंक्या जो होती है वो या तो उसकी प्राकर्तिक वृद्धी होती है यानि कि प्राकर्तिक वृद्धी में आ जाता है जनमदर यानि अगर किसी छेत्र की जनसंक्या बढ़ रही है तो इसका मतलब यह हुआ कि वहा तो अब मालो इस स्थान से कोई व्यक्ती इस स्थान पे गया तो इसका मतलब यह हुआ कि पहले वाले स्थान से जनसंख्या जो है वो कम होई है और नए स्थान पर जनसंख्या वृद्धी होई है तो जनसंख्या जो होती है वो दो तरीके से बढ़ती है मैंने बता दिया प्र मृत्यूदर के अंतर को प्राकर्तिक वृद्धि कहते हैं, या फिर प्राकर्तिक हर्स कहा जाता है, ये चीज़ आपको याद रखना है, तो अगर आपसे पूछे, जन संख्या के तत्तो क्या-क्या हैं, तो जन संख्या जो होती है, वो तीन चीजों पर आधारित होती है, जन आपको याद रखना है तो जनसंख्या वृध्धी की definition मैंने बता दी जनसंख्या वृध्धी कैसे होती है मैंने आपको बता दिया और जनसंख्या में परिवर्तन किन तत्वों के कारण होते हैं वो भी मैंने आपको बता दिया आगे चलते हैं जन संख्या घनत तो क्या है? जन संख्या घनत क्या मैंने डेफिनेशन दे रखी है कि परती एकाई छेत्र पर निवास करने वाले व्यक्तियों की संख्या को जन संख्या घनत तो कहते हैं यानि कि एक कोई जगा है इस जगा पे कितने लोग रहते हैं ये इसका घनत्य कहलाएगा तो इसे नापते कैसे हैं मापा कैसे जाता है ये मापा जाता है कुछ इस तरीके से कुल जनसंख्या बटे में कुल छेतरफल यानि कि अगर मान लो किसी छेतर की जनसंख्या दो करोड ह और उसका छेतरफल 50 किलो मेटर है तो अब हम क्या करेंगे इसको इससे जब भाग कर देंगे तो हमारा जनसंक्या घनत्य निकल जाता है अगर मैं भारत की बताओं तो भारत में जनसंक्या घनत्य जो है वो बिहार में सबसे अधिक है अब जनसंक्या घनत अधिक होने का मतलब यह हुआ कि जगा कम है और रहने वाले लोग जो है वो अधिक है तो इसे हम कहते हैं जनसंक्या घनत का अधिक होना बिहार में जो है जनसंक्या घनत तो सबसे अधिक पाया जाता है जहां पर जनसंख्या जो है वो अधिक है रहने की जगां कम है जबकि अगर हम बात करें कि जनसंख्या घनत तो कम है अगर हम बोलते हैं तो इसका मतलब यह हुआ जगां जादा है और रहने वाले लोग कम है अगर हम बोलते हैं कि यहां पर जनसंख्या घनत तो यह चीज आपको याद रखनी है अब जनसंख्या वितरन को कौन से कारण परभावित करते हैं परभावित करते हैं का मतलब यह है कि कौन से ऐसे कारण है जिससे जनसंख्या इधर से उधर होती रहती है तो वो हो सकते हैं कोई प्राकरतिक कारण प्राकरतिक कारण का मतलब यह हो जाता है कि लोग एक स्थान से अब मालो यह कोई नगर है लोग अगर इसे दूसरे जगा जा रहे हैं उस नगर को छोड़ कर मालो इस जगा पर आ रहे हैं तो उसके पीशे क्या कारण होंगे प्राकरतिक कारण हो सकते हैं हो सकता है अब प्राकरतिक कारण में कौन-कौन से कारण आ जाएंगे हो सकता है कि वहाँ की धरातलिय बनावट अच्छी हो धरातलिय बनावट अच्छी है का मतलब यह है कि वहाँ पे सडके हो अच्छी खासी पहाड परवत ना हो उचे नीचे और अच्छा पानी वहाँ पर मिलता हो और मरदा यानि मट्टी अच्छी हो, हवा अच्छी हो तो इस कारण जो है लोग एक स्थान को छोड़ कर दूसरे स्थान बे जाते हैं तो इसे हम कहते हैं प्राकर्तिक कारण जिससे की जनसंक्या वितरन होती है यानि कि जनसंख्या एक स्थान से दूसरे स्थान जाती है दूसरा कोई सांस्क्रितिक कारण हो सकता है सांस्क्रितिक कारण का मतलब होता है कि कई ऐसे लोग होते हैं जो अपने स्थान को इसलिए बदलते हैं क्योंकि उन्हें मंदिर चाहिए होता है सांस्क्रितिक भासा उन्हें अपनी पसंद होती है भासा डूडते हैं कि जहां उनकी भासा बोलने वाले लोग रहते हों वो वहां जा जाके बसते हैं तो हम कह सकते हैं कि सांस्क्रितिक कारण भी है जो जनसंख्या वितरन को परभावित करते हैं नेक्स्ट है आर्थिक कारण, अब आर्थिक कारण में आ जाता है यातायात, नौकरियां, उद्धोग, इतियदी वगरा, यानि कि अब एक देश से वेक्ति अगर दूसरे देश में जा रहा है तो इसका मतलब ये है कि अगर आर्थिक कारण के हम बात करें तो वो अच्छा य वित्रन हो रही है यानि बट रही है राजनेतिक कारण भी होते हैं जनसंक्या वित्रन की यानि कि एक स्थान से दूसरे स्थान अगर वेक्ति जा रहे हैं जनसंक्या इदर से उदर हो रही है तो उसका राजनेतिक कारण भी हो सकता है जैसे कि पहले जिस स्थान पर वेक्ति र जो की जनसंक्या को वितरित करते हैं या बाटते हैं एक स्थान से दूसरे स्थान पर भेशते हैं ऐसे कारक है यह प्राकर्तिक, सांस्क्रितिक, आर्थिक और राजनेथिक आपसे एक्जाम में इनको इंडिविज्वल पूछ सकता है आपसे पूछ सकता है कि प्राकर्तिक कार पर डिसकस करूँगा अब जनमदर और मृत्युदर क्या होती है इसमें क्यांतर होता है यह कोशन कई बार जो है एक्जाम में पूछा गया है तो मैं बता दूं एक वर्स में जन संख्या के परती एक हजार व्यक्तियों पर किसी देश में जन में जीवित बच्चों की संख्या को वहां की जनमदर कहते हैं यानि एक वर्स में एक वर्स में कोई सब यह लेलो आप 2015 लेलो अब 2015 से 2016 के बीच में जितने भी बच्चे जनम लेंगे परती एक हजार परिवारों में या कहें कि ए जनमदर उस देश की जनमदर अब जब जनमदर की जानकारी किसी भी देश में अगर मिलती है तो उसका मतलब यह हुआ कि वहां की जनसंक्या वृद्धी जो है वो हो रही है और यह जो होती है जनमदर यह जनसंक्या के बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो वो काफी जनमदर अगर आपको पता है तो आप किसी भी छेत्र की जनसंक्या का अनुमा लगा सकते हैं जनमदर अधिक होगा तो जनसंक्या अधिक होगी यानि जनसंक्या वृद्धी हो रही है इसका मतलब और जनमदर अगर तीर्व गिरावट होती है जनमदर में यानि कि जनमदर कम हो जाए तो इसका परिणाम ये होता है कि जनसंक्या वृध्धी जो होती है वो गिर जाती है क्योंकि इसमें मृत्यूदर अधिक होने लग जाती है जनमदर कम हो और मृत्यूदर अगर अधिक होने लग जाए तो किसी भी छेत्र की जो जनसंक्या होगी वो एकदम कम हो जाती है और नेक्स्ट पॉइंट है कि विकासील देशों में आसोधित जनमदर अधिक है और विक्सित देशों में आप पिक्षा कृत कम होती है यानि कि जितने भी विकास शील देश है वहाँ पर जो जनमदर होता है वो अधिक होती है ऐसे देशों की जनसंक्या तेजी से बढ़ती है जैसे भारत लेकिन जो विक्सित देश होते हैं वहाँ पर जनमदर जो होता है वो उतना नहीं होता लोग शिक्षित होते है इस कारणवाह की जनसंक्या जो है वो बैलेंस में रहती है और वो देश आम तोर पर विकास भी करते हैं तो ये पॉइंट आपको याद रखने हैं जनमदर में सारे के सारे पॉइंट्स स्क्रिंशॉट लें और आप इसे अपनी कॉपी में नोट डाउन करते रहें अब मृत्युदर क्या है ये भी देख लेते हैं बिल्कुल वैसी परिभासा है जैसा कि मैंने अभी जनमदर में बताई जन संख्या के परती एक हजार वेक्तियों पर किसी छेतर का किसी देश का छेतर में मरने वाले किसी देश या छेतर में या आए गया आपर या छेतर में मरने वाले लोगों की संख्या को उसका मृत्युदर कहते हैं संयुक्त राष्टे संग के अनुसार मृत्यू से तातपर्य है जनम के बाद किसी भी समय जीवन के सभी प्रमाडों का इस्थाई रूप से लोप हो जाना संयुक्त राष्टे संग के अनुसार उन्होंने परिभाशा दी थी कि जीवन के किसी भी समय जीवन के सभी प्रमाडो का इस्थाई रूप से जब लोप हो जाता है जब वो खतम हो जाते हैं तो उसे हम कहते हैं मिरित्युदर मिरित्युदर कैसे नापी जाती है अगर आपसे पूछे आसोधित मिरित्युदर को कैसे नापा जाता है तो याद रखें मिरित्युद की संख्या कितनी होई है टोटल संख्या गुडे में 1000 इसे रख कर आसोधित मिरित्युदर जो है वो मापी जाती है तो मृत्यु दर के ये पॉइंट्स आपको याद रखने हैं, स्क्रीन शॉट जरूर लें इसका नेक्स्ट है, अंक गणितिये घनत्व किसे कहते हैं अंक गणितिये घनत्व किसे कहते हैं तो अब यहाँ पर यहाँ पर गलत लिखाओ है, काइक गणत्व आएगा यहाँ पर मैं यह दो पॉइंट्स आपको बताने वाला हूँ एक काइक गणत्व और एक अंक गणितिये घनत्व में क्या अंतर होता है सूपर इंपोर्टन कोशन है, एकजाम में हर बार यह कोशन आता है कि अंक गणितिये घनत्व क्या होता है इसमें कन्फ्यूज होने की बिल्कुल जोत नहीं है यह जनसंख्या घनत्व की तरह यह भी है बिल्कुल किसी छेत्र की, इसके परिवाशा कुछ इस प्रकार है किसी देश या किसी छेत्र की कुल जनसंख्या तथा उसके छेत्रफल के अनुपात को वहां की जनसंख्या का अंक गणितिये घनत्व कहते है कैसे निकाला जाता है यह घनत्व? ये निकाला जाता है कुल जनसंख्या का घनत और उसके बाद कुल छेतरफल याद रखें कुल जनसंख्या का घनत और कुल छेतरफल यही बेसिक अंतर है जनसंख्या घनत में और अंक गणितिय घनत में इसमें अंक गडितिय घनत जन संक्या का घनत बटे में कुल छेतरफल को लिया जाता है यह जन संक्या के साकेंद्रों के मात्रा को समझाने का सबसे सरल तरीका माना जाता है इसमें इसकी अलोचना इसलिए की जाती है यानि कि अंक गडितिय घनत के अगर आपसे अलोचना पू है ये सब तो इस कारण अंक गणितिय घनत्य की अलोचना भी की जाती है तो ये चीज भी आपको लिख लेनी है अपने नोट बुक में अब काईक घनत्य क्या होता है अब काईक घनत्य में दो चीजे होती है एक तो जनसंक्या और दूसरी भूमी किर्शी वाली भूमी वैसी नहीं तो इसकी अगर परिभाशा की अगर मैं बात कुरूं तो इसकी परिभाशा हो जाती है कि किसी देश की कुल जनसंक्या तथा वहां की कुल किर्शी भूमी के अनुपात को काईक घनत्य कहते हैं तो इसमें क्या हो गया कि किसी देश की कुल जनसंक्या में ये देखा जाता है किर्शी योग भूमी कितनी है और इसमें क्या चीज हटा दी जाती है इसमें आयोग किर्शी योग भूमी को हटा दिया जाता है यानि जब भी काईक घनत निकाला जाता है तो कुल जनसंक्या एक तरफ रखा जाता है जबकि वो भूमी जो होती है किर्शी की योग भूमी उसे इस्तमाल किया जाता है और जो ऐसी भूमी है जो किर्शी योग नहीं है उसको इसमें नहीं गिना जाता ऐसी कौन-कौन सी भूमी हो जाती है ऐसी हो जाती है चारगा भूमी दल-दल मारुस् और यहां पर भारत, पाकिस्तान, बांगला देश ये ऐसे देश हैं जहां पर किर्शी योग भूमी की मात्रा का अधिक होना जरूरी है क्योंकि यहां की जनसंख्या जो है वो अधिक है तो हम कह सकते हैं कि काईक घनत्व एक ऐसा तरीका है जिससे हम ये पता करते हैं कि जन संख्या जो है वो कितनी किर्शी योग भूमी पर निर्भर है किर्शी योग भूमी पर निर्भर है यानि कितनी किर्शी योग भूमी है और कितनी जन संख्या है इससे आकड़े लगाते हैं और इसी आकड़े से हमें ये पता चलता है कि कितने लोग किर्शी करके अपना जीवन चला रहे हैं और कितने लोग नहीं कर रहे हैं तो इसे हम कहते हैं काइक घनत्तो इसमें हम वह सब भूमी निकाल देते हैं जो किर्शी के लिए इस्तमाल नहीं की जाती है जैसे मैंने बताया दलदल, मारूहूमी और चारागावाली यानि जिस पर जानवर चरते हैं वो सब भूमी हटा दी जाती है अब यहाँ पर परवास के परतिकर्ष और अपकर्ष कारणों को जानते हैं परवास क्या होता है मैंने अभी पहले आपको बताया कि परवास का मतलब होता है जब कोई व्यक्ति एक स्थान को छोड़ कर किसी दूसरे स्थान पर निवास करता है तो हम कहते हैं कि उस व्यक्ति ने परवास किया है एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाना अब एक स्थान से दूसरे स्थान पर एक विक्ति जो है दो ही कारणों से जाएगा या तो परतिकर्ष कारण होंगे या अपकर्ष कारण होंगे अब परतिकर्ष और अपकर्ष में क्या अंतर है? अब परतिकर्ष और अपकर्ष में ये अंतर है कि परतिकर्ष वो कारण होते हैं जो हमें किसी भी स्थान से पुश करते हैं पुश करते हैं का मतलब यह है धकेलते हैं ऐसे कारण जो हमें किसी स्थान को छोड़ने के लिए मजबूर कर दे तो ऐसे कारणों को हम कहते हैं परतिकर्ष कारण जबकि अपकर्ष वो कारण होते हैं जो हमें अपनी अच्छाईयों से खीचते हैं इसी हम कहते हैं पुल या अपकर्ष कारण तो अभी यहां पे लिखावा है परतिकर्ष नेक्स्ट स्लाइड में है अपकर्ष तो परतिकर्ष कारण मैंने आपको बताया कि वो कारण जिससे की कोई जनसंख्या मजबूर होकर कोई जगा को छोड़ती है अब इसके points पढ़ लेते हैं परतिकर्ष कारण भी इस्थान आंतरन के लिए उत्तरदाई होते हैं यानि कि परवास के लिए उत्तर दाई हैं इस कारण भी लोग जो है एक इस्थान से दूसरे इस्थान जाते हैं ऐसे कौन-कौन से कारण होंगे पहला बेरोजगारी लोग रोजगार के लिए एक इस्थान छोड़कर दूसरे इस्थान पर जाते हैं दूसरा है आजीव का ती आपको बताया कि परतिकर्ष में वह कारण आते हैं जो लोगों को जगा छोड़ने के लिए मजबूर करते हैं दूसरा पॉइंट क्या देख लेते हैं ग्रामींड छेत्रों में किर्सी पर बढ़ती जनसंक्या के दबाव के कारण जीविको पारजन के साधनों में साधनों की कमी के कारण लोग अच्छे स्थानों के और परवास करते हैं जैसा कि मैंने बताया कि जनसंक्या आज निरंतर तेजी से बढ़ रही है कहां कि ग्रामींड छेत्रों की इस कारण आज गाओं के लोग किर्शी को छोड़ छोड़ के अपना जीवन चलाने के लिए परवास कर रहे हैं सहरों की उरा रहे हैं नेक्स्ट है गाओं में आज जीविका प्राप्त नहीं कर पाने के कारण जनसंक्या की गड़ना अधिशेश जनसंक्या के रूप में की जाती है तो यह सारे पॉइंट्स मैंने आपको बता दिये हैं आप से अगर कोशन पूशता है कि परवास के अपकर्ष कारण बताईए तो आपको बेरोजगारी, आजीविका, संसाधन की कमी, भुक मरी इन सब को फैला कर लिखना होगा तब जाकर रखे आपके आंसर जो है वो सही होगा और परतिकर्ष कारण का मतलब पहले आपको समझाना होगा जैसा कि मैंने बताया कि परतिकर्ष कारण वह कारण होते हैं जो किसी जनसंख्या को जगा छोड़ने के लिए मजबूर करते हैं अब अपकर्ष कारण के बारे में जानते हैं अपकर्ष कारण वह कारण होते हैं जो किसी भी जनसंख्या को अपनी ओर खीचते हैं ऐसे कारण जिससे जनसंख्या खीची चली आती है उसे हम कहते हैं अपकर्ष कारण अब ऐसे कौन-कौन से कारण हो सकते हैं? हो सकता है पहला स्वच्छिक प्रवास जब लोग नगरों की सुविधावो आजीविका के बहतर संसादनों से प्रेरित होकर परवास करते हैं तो उसे हम कहते हैं अपकर्ष परवास या अपकर्ष कारण जब कोई जनसंख्या कुछ अच्छा देखकर कि किसी स्थान की ओर पर जाती है तो उसे हम कहते हैं अपकर्ष कारण वो सारे कारण जो हैं अपकर्ष कहलाएंगे जैसे की अच्छे आर्थिक अवसर अच्छी नौकरिया जहां पर मिलती हो शिक्षा जहां पर अच्छी होती हो मन रंजन के सादन जहां पर अच्छे हो इस कारण लोग चुम्बक की तरह वहाँ पर खिचे चले आते हैं तो ऐसे कारणों को हम कहते हैं अपकर्ष कारण और कौन-कौन से कारण हो सकते हैं वो हो सकते हैं नगरों में उध्धोक का होना परिवहन, अच्छा संचार, व्यापार, वांडिज, यानि की इत्यदी ये सारे के सारे वो कारण है जो अपकर्ष कारण कहे जाएंगे क्योंकि इसी से ही चनसंख्या जो है वो खिची चली आती है अपने पुराने स्थान को छोड़ करके तो ये तो था हमारा वीडियो पार्ट वन, इसका पार्ट टू भी जो है वो आएगा क्योंकि पार्ट वन में अगर में डाल देता तो वीडियो इसका काफी बड़ा हो जाता ये चैप्टर थोड़ा सा बड़ा है तो इसका आरन इसका पार्ट टू जो है वो भी आपको कुछ ही देर में मिल जाएगा तो अगर आपने पहले की वीडियो नहीं देखी तो आप उसे जरूर देखें So thanks for watching this video